हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar daroga परीक्षा 2021 26 दिसंबर 2021 को दो शिफ्ट में आप सभी लोगों का परीक्षा होने वाला है। लाखों अभ्यर्थी इस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। आप सभी लोग ये TEST लगाइए। ये स्टैटिक्स जीके का TEST है। मेल अगर 60 क्वेश्चन सही कर दे रहे हैं तो उनकी तैयारी बहुत ही अच्छा है। अगर फीमेल कैंडिडेट इसमें से 50 क्वेश्चन सही कर दे रही है तो उनका भी तैयारी बहुत ही अच्छा है। टोटल 75 क्वेश्चन है। क्वेश्चन ईजी से लेकर मॉडरेट लेवल का है, कोई ही क्वेश्चन आपको हार्ड मिलने वाला है। और क्वेश्चन के साथ मैं आपको फैक्ट भी बताते चलूंगा, ठीक। तो ये आप TEST दीजिए और बताइए कि आपका कितना स्कोर आया कमेंट कर कर। चलिए शुरुआत करते हैं।
पहला है कि हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था? हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था ये आपको बताना है। अगर नाइन्थ टेंथ के ज्योग्राफी पढ़िएगा तो उसी में सबसे फर्स्ट चैप्टर में ही मिल जाएगा। तो हिमालय का स्थान पर टेथिस सागर विद्यमान था। कौन था? टेथिस सागर विद्यमान था। और यहाँ पर याद रखिएगा, हिमालय के सबसे ऊंची जो चोटी है ये माउंट एवरेस्ट है, 8848 मीटर पॉइंट एट सिक्स सेंटीमीटर। Means की आप बोल सकते हैं कि जो एट सिक्स सेंटीमीटर बढ़ा है, मीन्स की हम हिमालय जो है ये बढ़ रहा है दिन प्रतिदिन, ठीक, युवा अवस्था में है हिमालय। और यहाँ पर 8848 मीटर पॉइंट आपको एट सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, नागा अर्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? जो नागा अर्जुन सागर बांध है ये किस नदी पर बना है, ये आपके सामने ऑप्शन देख लीजिए। नागा अर्जुन सागर बांध जो बना है ये कृष्णा नदी पर बना है, ये याद रखिएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। कावेरी नदी, कावेरी नदी को भारत के दक्षिणी गंगा बोला जाता है या दक्षिण भारत के गंगा बोला जाता है कावेरी नदी को। और इसके पानी के लेकर डिस्प्यूट चार राज्यों के बीच में है, केरल में है, तमिलनाडु में, कर्नाटक और पांडुचेरी। ये आपको पानी के डिस्प्यूट रहता है, मीन्स कि इसके पानी के जो बंटवारा है ये चार राज्यों के बीच में है, इसलिए डिस्प्यूट रहता है, तो इसलिए कावेरी ट्रिब्यूनल भी बनाया गया है। गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी, या दक्षिण भारत की भी बोल सकते हैं सबसे लंबी नदी है ये गोदावरी। भारत के सबसे लंबी नदी कौन है? तो ये है आपको गंगा। और गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना है, या ऐसे भी पूछ सकता है कि सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है, तो यमुना है, जो कि गंगा का होगा, ठीक। पाकिस्तान का जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो सिंधु नदी को कहा जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन है कि आपातनी कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है? आपातनी जो है ये कहाँ का मुख्य जनजातीय समूह है, ये आपको बताना है, आपके सामने ऑप्शन है कहाँ का है, तो ये आपको हो जाएगा सबसे पूर्वी राज्य का नाम आप सुने होंगे, भारत के सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश, यहीं पर ये आपको डम्फा भी पाए जाते हैं जनजाति। तो ये अपातनी कहाँ के मुख्य जनजाति है, तो अरुणाचल प्रदेश का है, ठीक, ये याद रखिएगा। तीसरा के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। और ये सबसे पूर्वी राज्य है, सबसे पूर्वी राज्य कहने का मतलब भारत के सबसे पूर्व में स्थित राज्य है, और यहाँ ही सबसे पहले सूरज उगता है, और सबसे पहले अगर सूरज यहाँ पर उगते उगेगा तो सबसे पहले डूबेगा भी, मीन्स कि सबसे पहले उगता डूबता है। और सबसे बाद में यहाँ आपको सबसे पश्चिमी जो पड़ता है राज्य वो गुजरात पड़ता है, यहाँ पर सूरज सबसे बाद में उगते हैं और सबसे बाद में डूबते भी हैं। अरुणाचल प्रदेश जो है इसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, 2011 जनगणना के अनुसार सबसे कम है जनसंख्या घनत्व। और ये याद रखिएगा बिहार जो है ये जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है, ग्यारह सौ छः किलो छः लोग प्रति किलोमीटर स्क्वायर में बिहार में निवास करते हैं, सबसे ज़्यादा है। नागालैंड एक ऐसा राज्य है जिसका जनसंख्या घटा है, मतलब 2001 से लेकर 2011 के बीच में इसका ऋणात्मक में इसकी घटा हुआ है, जनसंख्या बढ़ा नहीं था, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर फोर है, भी आकार की घाटी किससे बनती है? जो भी आकार की घाटी बनती है, देखिएगा ऐसे ऐसे नदी आती है काट कर ये बनाती है, तो भी आकार की घाटी नदी द्वारा बनता है, ठीक। तो फोर के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। पृथ्वी के केंद्र में जो पाया जाने वाला है चुंबकीय पदार्थ, जिसे नीफे बोला जाता है, आपको वो कौन सा है? तो नीफे निकेल और आपको फेरस मिस की आपको यहाँ पर याद रखिएगा लोहा और निकेल पाया जाता है, ठीक, पृथ्वी के आपको केंद्र में। फाइव के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ग्रहों के गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? ग्रहों के गति के नियम किसने प्रतिपादित किया था? ठीक, ग्रहों की गति के नियम जो प्रतिपादित किया गया था ये केपलर द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? केपलर द्वारा। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। सिक्स के आंसर बी हो जाएगा, ठीक। हमारे सौरमंडल में टोटल आठ ग्रह हैं जो कि सूरज की परिक्रमा लगाते रहते हैं चारों तरफ, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, डंकन पास किसके बीच स्थित है? जो डंकन पास है, डंकन पास ये किसके किसके बीच में स्थित है? ये आपके सामने ऑप्शन ध्यानपूर्वक देखिए, क्वेश्चन गलत हो सकता है इसलिए ऑप्शन ध्यानपूर्वक देखा कीजिए। ये डंकन जो पास है ना, ये आपको दक्षिणी अंडमान और छोटा निकोबार द्वीप के समूह में है, ठीक, ये याद रखिएगा, सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है, विश्व के सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाला नदी है। विश्व के सबसे बड़ा नदी द्वीप अगर पूछे ना तो आप लगा दीजिएगा माजुली। और माजुली कहाँ? असम वाला क्षेत्र में। और यहाँ पर देखिएगा कि ये किसके द्वारा निर्माण किया गया है नदी द्वीप, तो ये आपको ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा, ब्रह्मपुत्र सांगपो इसे बोला जाता है चीन में, ये याद रखिए तिब्बत वाला क्षेत्र जो है। विश्व के सबसे यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी जो द्वीप है ये माजुली हो जाएगी, ये याद रखिएगा। आगे चलते एट के आंसर आपको डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, महात्मा बुद्ध ने सबसे पहले कहाँ उपदेश दिया था? जो महात्मा बुद्ध है, महात्मा गौतम बुद्ध, ये सबसे पहले अपना उपदेश कहाँ दिए थे? इनको बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुआ था और इसके बाद ये इन्होंने उपदेश दिया था। और ये उपदेश कहाँ दिया था? तो ये दिया था आपको सारनाथ, वाराणसी के निकट सारनाथ है। और इसी के कारण उस समय को महाधर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है जब ये उपदेश दिए थे। तो पानीपत के तीनों युद्ध याद रखिएगा, पूछ सकता है। सबसे पहला बाबर ने मुगल वंश की स्थापना किया था 1526, दूसरा 1556 में अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, और तीसरा 1761 में मुगल और मतलब मुगल नहीं मराठों और अफगानों के बीच में हुआ था तीसरा 1761 में पानीपत का युद्ध। तो ये सब याद रखिएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर दस देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? जो भारतीय अर्थव्यवस्था है ये कैसी है? देखिए ये सभी प्रश्न आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ठीक। तो भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है इस इसको बताना है आप लोगों को। तो भारतीय जो अर्थव्यवस्था है ये मिश्रित अर्थव्यवस्था है। क्यों मिश्रित है? क्योंकि इसमें पूंजीवादी, इसकी पूंजीवादी भी और सरकारी भी, मतलब सरकार के तरफ भी, दोनों का अर्थव्यवस्था का मिलन होता है, ठीक, इसलिए इसको पूंजीवादी अर्थव्यवस्था बोला जाता है, ठीक, ये याद रखिएगा। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, ग्रामीण अधिवासों में किस प्रकार के व्यवसायों की प्रधानता रहती है? जो ग्रामीण अधिवास है इसकी ग्रामीण लोग में किस प्रकार के व्यवसायों की प्रधानता रहती है? तो आप सभी लोगों को पता है कि गांव में सबसे ज़्यादा कृषि होती है और कृषि कृषि जो है ये कौन से आता है क्रिया में? तो ये प्राथमिक आता है, प्राथमिक जो क्रिया इसमें आता है तो ये प्राथमिक क्षेत्र जो होता है, द्वितीय क्षेत्र होता है अर्थव्यवस्था का, उसमें प्राथमिक क्षेत्र में कृषि वृषि आ जाता है, ठीक। तो ये आपको प्राथमिक क्षेत्र में आता है, ठीक। ये और इसी व्यवसाय में आपको ग्रामीण लोग ज़्यादा लगे होते हैं। ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में बच्चों के लिंग अनुपात सबसे कम है? सबसे कम है लिंग अनुपात। सबसे पहले ये याद रखिएगा, अगर बायोलॉजी से ऐसे क्वेश्चन पूछे कि लिंग निर्धारण कैसे किया जाता है, पता कैसे चलता है कि लड़का है कि लड़की है, किसके क्रोमोसोम से, तो वो पिता के, ये याद रखिएगा, पिता के क्रोमोसोम से। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर है कि बच्चों में लिंगानुपात सबसे कौन कौन से राज्य में है, इसकी एक हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या कम सबसे कहाँ पर है, तो ये हो जाएगा हरियाणा। और सबसे अच्छा कहाँ पर है, तो हो जाएगा केरल, ठीक। ये सब याद रखिएगा, लिंगानुपात सबसे अच्छा जो है या सबसे ज़्यादा वो केरल में है और सबसे कम है हरियाणा में। बारह के आंसर बी हो जाएगा। गुजरात का जो तट रेखा है ये सबसे लंबा है, इसकी गुजरात का जो तटीय रेखा है समुद्र से लगा हुआ आपको जो बाउंड्री है सबसे लंबा है पूरे भारत में राज्य के, देखिएगा तो। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि थोक मूल्य सूचांक आंकड़े कौन जारी करता है? थोक मूल्य सूचांक के जो आंकड़े हैं ये कौन जारी करता है, ये आपको बताना है। तो ये जो जारी किए जाते हैं ये जारी किया जाता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा, ठीक। तेरह के आंसर डी हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? बहुत महत्वपूर्ण है। ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ग्रेशम का नियम जो है ये मुद्रा के प्रचलन से है। अच्छी मुद्रा जो होती है बाजार में जो आती है अच्छी मुद्रा, वो खराब मुद्रा को बाहर कर देती है, या आप बोल सकते हैं महंगी मुद्रा जो आती है ये सस्ती मुद्रा को बाहर कर देती है। तो ये मुद्रा के प्रचलन जो है ग्रेशम के नियम जो है इससे संबंधित है, ठीक। तो चौदह के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि भारत में योजना से संबंधित सबसे पहला विचार प्रस्तुत करने का श्रेय किसे है? योजना से संबंधित जैसे बाद में योजना आयोग बना, तो इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। और फिर एक जनवरी 2015 से ये योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आ गया, ठीक। अब यहाँ पर देखिए योजना जो बनाने का जो तो पंचवर्षीय योजना बना था ना, प्रथम द्वितीय तृतीय ऐसे बनता था, वहीं आपको कि सबसे पहले योजना संबंधी विचार किसने प्रस्तुत किया था ये बताना है। तो ये थे एम विश्वेश्वरैया, ठीक। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? वेल्थ ऑफ नेशन जो है पुस्तक के लेखक कौन है? वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है, ये आपके सामने ऑप्शन है, सभी ऑप्शन को ध्यानपूर्वक देखिए, ठीक। ये है एडम स्मिथ, और शास्त्र के पिता भी इन्हें बोला जाता है। Adam Smith wealth of nation के पुस्तक के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि वातावरण में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है, जो वातावरण है इसमें सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली कौन सी गैस है, ये आपको बताना है, ठीक। तो आप सभी लोगों को पता है कि अठहत्तर परसेंट आपको हो नाइट्रोजन पाया जाता है, तो ये नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा होगा। उसके बाद बीस पॉइंट लगभग इक्कीस पॉइंट कर सकते हैं, बीस पॉइंट छियानवे तो आप इक्कीस पॉइंट आप कह सकते हैं कि आपको इक्कीस परसेंट आपको ऑक्सीजन पाया जाता है। और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा आपको देखा जाए, जो कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड ही जिम्मेदार होता है, सी ओ टू जिसे बोला जाता है। ये जो होता है ये zero point zero three percent के करीब पाया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि पृथ्वी के तापमान बढ़ाने में सबसे बड़ा योगदान सी ओ टू का ही है। क्वेश्चन नंबर अठारह कि रेडियो धर्मिता की यूनिट है, रेडियो धर्मिता की यूनिट क्या है ये आपको बताना है। रेडियो धर्मिता की यूनिट क्या है ये आपको बताना है, ठीक, आपके सामने है। तो रेडियो धर्मिता की यूनिट हो जाएगा आपका क्यूरी, मैडम क्यूरी के नाम में ही यह सम्मान पर ही रखा गया था। रेडियम की खोज में खोज जो किया गया था ये क्यूरी द्वारा ही किया गया था, मैडम क्यूरी द्वारा। अठारह के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, लोहे के पाइपों का संक्षारण से बचाने के लिए उसके ऊपर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, इस प्रक्रिया को कहते हैं। देखिए क्वेश्चन में ही दो तीन क्वेश्चन है। देखिए लोहे को बचाने के लिए उसमें जंग ना लगे इसलिए जस्ता के परत चढ़ा दिया जाता है, और जो जस्ता के परत चढ़ाया जाता है उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, ये आपके सामने बहुत ही बीबीआई क्वेश्चन है, डायरेक्ट आ सकता है। इसे ग्लेवनीकरण बोला जाता है, ग्लेवनाइजेशन बोला जाता है या ग्लेवनीकरण बोला जाता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए कि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति को कहते हैं, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति को क्या कहा जाता है ये आपको बताना है, ठीक, ये आपके सामने ऑप्शन है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति को क्या कहा जाता है, तो ग्रहण करने की प्रवृत्ति को अवकरण कहा जाता है और त्याग करने की प्रवृत्ति को ऑक्सीकरण कहा जाता है, ठीक। तो बीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की, यहाँ पर माफ कीजिएगा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की इसकी लेने की प्रवृत्ति को अवकरण कहा जाता है। अब याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ऋण आवेशित होता है, जो कि बार बार क्वेश्चन पूछता है, ये ध्यान में रखिएगा। प्रोटॉन क्या होता है, ये घन आवेशित, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, चाकू से काटे जा सकने वाले धातु है, चाकू से काटे जा सकने वाले धातु है, इसका आपको बताइए आंसर क्या होगा, ठीक। तो चाकू से काटे जा सकने वाले धातु हो जाएगा ये सोडियम, और सोडियम को ही क्या होता है, किरोसिन के तेल में डुबा कर रखा जाता है क्योंकि बाहर निकालने पर उसे आग लग जाता है, ठीक, बहुत अभिक्रिया कर लेता है ये। तो इक्कीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर डी हो जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता, ये तोतीय हिंदुस्तान बोला जाता है, तोतीय हिंद बोला जाता है इन्हें, हिंदुस्तान नहीं, ठीक। और खली बोली के जन्मदाता भी बोला जाता है भारत में इन्हें। ये कौन थे, तो ये थे आपको अमीर खुसरो, अमीर खुसरो नाम जरूर याद रखिएगा, ठीक। बाईस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, निम्नलिखित में से कौन मुगल शासक बीड़ा वादन करने के लिए प्रसिद्ध था? कौन से मुगल शासक था जो कि बीड़ा वादन करने के लिए प्रसिद्ध था? इसे जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है, आप समझ गए होंगे, ये हो जाएगा औरंगजेब, बीड़ा बजाता था औरंगजेब, ठीक। और मुगल वंश के संस्थापक कौन था? तो बहादुर शाह, आपको माफ कीजिएगा, बाबर था। बाबर मुगल वंश की स्थापना किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में 1526 को इब्राहिम लोदी को हराकर, ठीक। लोदी वंश के लास्ट शासक था इब्राहिम लोदी। और याद रखिएगा कि जो मुगल वंश के लास्ट शासक थे ये बहादुर शाह जफर थे, ठीक। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्हें रेंगून भेज दिया गया था, म्यांमार में रेंगून स्थित है, निर्वासित कर दिया गया था, वहीं पर मृत्यु हुआ था। क्वेश्चन नंबर चौबीस, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे ये आपको बताना है। चौबीसवें तीर्थंकर तो जानते होंगे, ये थे आपको महावीर जी। प्रथम तीर्थंकर का आपको नाम बताना है, तो प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव, ऋषभदेव थे, ये याद हो जाएगा। चौबीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपके सामने है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्नेकार्टा किसे कहा जाता है? भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा का मैग्नेकार्टा कहा जाता है, इस किसे कहा जाता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्नेकार्टा जो कहा जाता है, ये आप वुड डिस्पैच को कहा जाता है, वुड डिस्पैच। और अंग्रेजी शिक्षा को स्वरूप मिलाने का आपको लॉर्ड विलियम बेंटिंक के ही कारण आपको मैकाले समिति का गठन किया गया था, तो मैकाले अध्यक्ष बनाया गया था, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? जो ओणम है ये किस राज्य के प्रमुख त्यौहार है? तो ओणम जो त्यौहार है ये आपको है केरल का, केरल का प्रमुख त्यौहार है। तब ये याद रखिएगा, केरल का डांस भी आपसे पूछ सकता है, जैसे कि कथकली हुआ, ये आपको केरल का डांस है, ये याद रखिएगा। कथकली, कथक जो है ये उत्तरी भारत का है डांस। और ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है सबसे आपको जो शास्त्रीय डांस में सबसे प्राचीन कौन हो जाएगा, तो ये तमिलनाडु में जो भारतनाट्यम होता है वो डांस। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, काले छिद्र ब्लैक होल का सिद्धांत किसके द्वारा खोजा गया? जो ब्लैक होल है काले छिद्र, ठीक, इसका सिद्धांत किसके द्वारा खोजा गया था? ये भारतीय थे और इनका नाम था एस चंद्रशेखर, और इनको इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला था। तो सत्ताईस के आंसर क्या हो जाएगा? सी, ब्लैक होल जो होता है जिसमें आपको प्रकाश भी गायब हो जाता है, इतना उसका घनत्व ज़्यादा होता है, ठीक, सत्ताईस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, हाइड्रोजन की खोज किसने की? हाइड्रोजन की खोज किसने किया था? पूरे ब्रह्मांड ब्रह्मांड में अगर बात किया जाए, पूरे ब्रह्मांड में तो सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन है। बहिर्मंडल में भी जा, जाइएगा, मतलब पृथ्वी के बहिर्मंडल ऊपर जाइएगा, आयनमंडल के ऊपर, तो यहाँ पर देखिएगा वहाँ पर भी हाइड्रोजन मिलता है, मतलब कि। और हाइड्रोजन की खोज हेनरी कैवेंडिश ने किया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। ये हल्का आपको गैस है, हल्का होता है बहुत। सूरज में भी हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा है, उसके बाद हीलियम है। और हाइड्रोजन और हीलियम के संलयन के कारण ही सूरज में ऊर्जा बनता है, इसकी नाभिकीय संलयन के कारण ही हाइड्रोजन के चार नाभिक मिलकर हीलियम के एक नाभिक बनाते हैं, तो ऊर्जा में स्रोत है जो उसका सूरज का। अट्ठाईस के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, न्याय दर्शन के कौन से प्रचारित किया था, ये आपको बताना है, कौन सी इसमें से मुनि थे जो न्याय दर्शन को प्रचारित किए थे, ठीक, तो ये आपको बताना है न्याय दर्शन को किसने आपको प्रचारित किया था, ठीक। आपके सामने क्वेश्चन नंबर ये उनतीस है, आराम से क्वेश्चन लगाइए और बताइए, ठीक। ये थे न्याय दर्शन को प्रचारित करने वाले गौतमी जी, गौतम जी, ठीक, ठीक, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए तीस है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? सबसे प्राचीन वंश में आता है हर्यक वंश और उसके संस्थापक बिंबिसार माने जाते हैं, ठीक। और हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? तो कुणिक यहाँ पर देखिएगा जो कहा जाता है, ये आपको कहा जाता है अजात शत्रु। अजात शत्रु को यहाँ पर हर्यक वंश के शासक अजात शत्रु को ही कुणिक कहा जाता है, ठीक। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? देखिए यही घुमा फिरा कर क्वेश्चन दे दिया कि गौतम बुद्ध ने अपना सबसे पहला उपदेश कहाँ दिया था। एक ही क्वेश्चन रिपीट हो गया यहाँ पर। तो गौतम बुद्ध ने सबसे पहला अपना उपदेश जो दिया था यह सारनाथ में दिया था, जिसे महाचक्र धर्म परिवर्तन कहा जाता है, वाराणसी के निकट स्थित है। और बोध गया में महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ये भी ध्यान में रखिएगा। लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, ये भी ध्यान में रखिएगा। और कुशीनगर में इनका मृत्यु हुआ था। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की? गुप्त वंश के वो महान शासक का नाम बताइए जिसने सबसे पहले महाधिराज की उपाधि धारण की थी। इनका नाम है चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त श्रीगुप्त जो है ये गुप्त वंश के शासक आपको बुलाते हैं, इसकी ये स्थापना किया थे श्रीगुप्त ने, ये भी ध्यान में रखिएगा। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी बोला जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए, चंदवार का युद्ध जो ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था किसके मध्य लड़ा गया था? और चंदवार के युद्ध के पहले तराइन के दो युद्ध हुए थे। तराइन के फर्स्ट युद्ध पृथ्वीराज चौहान और यही आपको गौरी के बीच में हुआ था, और द्वितीय युद्ध भी जो हुआ था वो पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच में हुआ था। ग्यारह सौ इक्यावन, ग्यारह सौ इक्यानवे में सबसे पहला जो युद्ध हुआ था तराइन को, उसमें मोहम्मद गोरी हार गया था और पराइन जो पृथ्वीराज तृतीय थे ये जीत गए थे। उस समय पृथ्वीराज तृतीय थे, बहुत लोग मात्र पृथ्वीराज चौहान ही नाम लिखते हैं, नहीं पृथ्वीराज चौहान तो थी वो तृतीय थे, ये भी ध्यान में रखिएगा। और द्वितीय तराइन युद्ध में आपको मोहम्मद गोरी जीतता है, उसके बाद आपको चंदवार का युद्ध होता है, और चंदवार के जो युद्ध होता है ये किसके किससे, तो जयचंद्र और यहाँ पर देख सकते हैं किसके किसके बीच में हुआ हुआ, सी इसका आंसर हो जाएगा जयचंद्र और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। और ये ग्यारह सौ चौरानवे जयचंद्र ने ही सबसे पहले इनको आमंत्रित किया था मोहम्मद गोरी, और फिर इन्हीं के साथ ये युद्ध हो गया था। जैसे कि बाबर को राणा सांगा ने आमंत्रित किया था, फिर देखिएगा पानीपत के युद्ध होने के बाद बाबर फिर राणा सांगा से ही युद्ध कर लेता है। तो इसलिए ये बात ध्यान में रखिएगा कभी भी कि आपस में जो भी लोग होते हैं अगल बगल उनसे दोस्ती बनाकर ही रखिए, वरना दूसरे लोगों को बुलाइएगा दुश्मनी करने के लिए तो उससे तो करेगा ही, आपसे भी दुश्मनी वो कर लेगा, ठीक। तो तैंतीस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि निम्नलिखित में से किसने तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था? किसने तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था ये आपको बताना है, ठीक। तो ये राजा राम फर्स्ट ने ये आपको तंजौर में जो है मंदिर है बृहदेश्वर मंदिर, उनका निर्माण कराया था, ठीक। चौंतीस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, बी हो जाएगा, माफ कीजिएगा बी, राजा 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 ने <clears throat> जो प्रथम है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि मुगल काल की राजभाषा कौन थी? जो मुगल काल की राजभाषा थी ये कौन थी? मुगल काल में भी आप देखिएगा और सल्तनत काल, दिल्ली सल्तनत काल में भी, दोनों में आप देखिएगा फारसी ही रखा जाता है आपको राजभाषा के रूप में, ठीक। तो पैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। और ये दो तीन बात और भी ध्यान में रखिएगा, जैसे कि जो मुगल वंश की संस्थापना बाबर ने किया था तो बाबरनामा बुक लिखा था, तो बाबरनामा जो बुक है ना वो तुर्की भाषा में उसने लिखा था, और उसमें अपने जो बाग उग है, बाग मतलब कि बाग उग से बताया था, तो पेड़ पौधे लगाता था, इस बारे में जानकारी देता था, दिया था मतलब बाबर ने अपने पुस्तक में बाबरनामा में। पैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी हो डी हो जाएगा, मुगल वंश के राजकीय कौन सी भाषा थी, फारसी।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, बक्सर के युद्ध सत्रह में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला था। जो बक्सर की युद्ध हुआ था, जैसे प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन के बाद, सबसे निर्णायक युद्ध बक्सर का युद्ध हुआ अंग्रेजों का आधिपत्य भारत में लाने के लिए, ठीक। तो सत्रह सौ चौसठ का युद्ध हुआ था। तो इसमें आपको बोल रहा है कि किसने आपको अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था, ठीक। तो ये हेक्टर मुनरो ने किया था। एक तरफ मुगल वंश के थे, एक तरफ बंगाल के नवाब थे, ये भी ध्यान में रखिएगा। और तो ये सब मिलकर एक अवध के नवाब थे, ये सब मिलकर आपको एक तरफ थे और हेक्टर मुनरो जो थे अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था और बक्सर के युद्ध में आपको अंग्रेजों ने जीत हासिल किया। छत्तीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कि भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति का अपहरण, ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति का अपवहन, इसकी भारत से संपत्ति ले जाकर ब्रिटेन में लोग लगाते थे, यहाँ के जितना भी धन था, तो ये, ये सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था? तो ये आपको भारत के वृद्ध पुरुष कहा जाते हैं और सबसे पहले भारत के प्रति व्यक्ति आय भी वहीं आपको निकाले थे, तो उन्होंने ये किया था और ये उन्हें वृद्ध पुरुष भी कहा जाता है। इनका नाम है दादा भाई नौरोजी, ठीक, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है, आराम से आप लगा लीजिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की जो अध्यक्षता किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था, ये आपको बताना है, ठीक। तो ये किया गया था स्वामी सहजानंद द्वारा। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की जो अध्यक्षता किया गया था, ये बहुत बड़े किसान नेता थे स्वामी सहजानंद। तो अड़तीस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर उनतालीस कि निम्नलिखित आंदोलनों में किसमें महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया? महात्मा गांधी ने सबसे पहला इनका तो सत्याग्रह चंपारण सत्याग्रह होता है उन्नीस सौ सत्रह में, ठीक, बिहार के जो चंपारण में स्थित तिनकठिया व्यवस्था था नील वाला, उसको खत्म करने के लिए राजकुमार शुक्ल ने उन्नीस सौ सोलह में लखनऊ गए थे। लखनऊ अधिवेशन में ही महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था, तो फिर सत्रह में आए थे महात्मा गांधी। तो ये उसके बाद जो है ये आंदोलन जो आता है अहमदाबाद के मिल मजदूर आंदोलन, इसमें महात्मा गांधी ने सबसे पहले क्या किया था, अपना भूख हड़ताल का हथियार बनाया था और बाद में जाकर देखिएगा ये हथियार बहुत काम में आया था। तो उनतालीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। रोलेट एक्ट भी याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस में आया था और इसी के विरुद्ध में जलियांवाला बाग जो सभा हो रहा था उस पर जनरल डायर ने गोलियां चलाया था। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये भी ध्यान में रखिएगा। और उधम सिंह जाकर जनरल डायर को मारे थे, ये भी याद रखिएगा, इंग्लैंड में उन्नीस सौ चालीस में। क्वेश्चन नंबर आपको चालीस है, लिफ्ट में व्यक्ति का भार तब तब अधिक हो जाता है जब लिफ्ट लिफ्ट में व्यक्ति का भार जब अधिक प्रतीत होता है आपको, कि जब लिफ्ट आपको देखिएगा कि समान तौर से या ऊपर की ओर जाता है, ऊपर की ओर समान तौर से गमन करता है, तो ये आपको लिफ्ट का भार क्या हो जाता है, लगेगा कि हमारा भार जो है अधिक हो गया शरीर का। चालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कौन सी संस्था देती है? रेमन जो मैग्सेसे थे ये आपको फिलीपींस के आपको राष्ट्रपति थे और उन्हीं के ये सम्मान में दिया जाता है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, ठीक, और ये फिलीपींस सरकार देता है। इकतालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस कि भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? बहुत वीवीआई क्वेश्चन। भारत के राष्ट्रीय संवत जो है कैलेंडर जिसे बोला जाता है, इसे किस संवत के रूप में मान्यता प्रदान किया गया? भारत का राष्ट्रीय संवत कौन सा है ये आपको बताना है। तो ये हो जाएगा आपका शक संवत।
क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए, निम्न में से कौन, निम्न में से अग्नि चट्टान कौन सी है? इसमें से बताना है कि अग्नि चट्टान कौन सी है, निम्नलिखित में से कौन सी अग्नि चट्टान है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है। तो देखिए अग्नि चट्टान जो है ये ज्वालामुखी क्रिया द्वारा सबसे पहले बनता है और फिर उसके बाद वो टूटता फूटता है, अवसाद के रूप में एक जगह जमा होता है, फिर वो अपना रूप बदल देता है तो कायांतरित हो जाता है। तीन चट्टान जैसे कि अग्नि, आपको अवसादी और कायांतरित चट्टान, एक दूसरे से ये साइकिलिंग करते रहते हैं। तो ये आपको पूछ रहा है कि अग्नि चट्टान इसमें से कौन सा हो जाएगा और यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ग्रेनाइट, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, एक जल भरे बीकर में बर्फ का एक टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलने से बीकर में जल का तल, मान लीजिए कोई बीकर है उसमें जल भरा हुआ है, ठीक, और उसमें एक बर्फ का टुकड़ा डाल दिए आप, वो तैर रहा है, तो क्या बर्फ का टुकड़ा पिघलेगा तो उससे क्या होगा, ये आपको सामने क्वेश्चन है, ये बताइए। तो बर्फ का टुकड़ा पिघलेगा ना तब पर भी वो पूर्ववत रहेगा, मतलब कि पानी गिलास से बाहर से नहीं, गिलास के बाहर से नहीं गिरेगी, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो ये आंसर हो जाएगा चौवालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखिए, वायुमंडल की वह परत जो रेडियो तरंगों को पृथ्वी पर वापस परिवर्तित करती है, रेडियो तरंगे या तरंगों को जो परिवर्तित करती है वापस, इसी के कारण देखिएगा रेडियो टेलीविजन वेलीविजन चलता है, तो ये हो जाएगा आयन मंडल, आयन मंडल होता है, ये ध्यान में रखिएगा आयन मंडल से। और आयनोस्फीयर इसे इंग्लिश में बोला जाता है। सबसे निचला मंडल क्षोभ मंडल है, जहाँ पर सभी मौसमी घटनाएं होती है। सब ताप मंडल में ही आपको ओजोन लेयर पाया जाता है, ओजोन लेयर ये याद रखिएगा। और ये याद रखिएगा ओजोन लेयर समताप मंडल की जो समान मौसमी दशा होती है, इसलिए यहाँ पर वायुयान भी उड़ाया जाता है। पैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए, पूर्ण सूर्य ग्रहण में सूर्य का कौन सा भाग भाग दिखाई देता है? पूर्ण जो सूर्य ग्रहण होता है इसमें सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है, ये आपको बताना है। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है, नाभिकीय संलयन है, यह ध्यान में रखिएगा। हीलियम, आप जो हाइड्रोजन है के चार नाभिक हीलियम में बदलता है संलयन होकर। यहाँ पर देखिए कि जब पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है तो इसमें सूरज के किरीट भाग दिखाई देता है, जिसे कोरोना बोला जाता है। छियालीस का आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन का जो आपको विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व सब बिहार में सबसे पहले किसने किया था? तो बिहार के आरा से ये जगदीशपुर से थे, ये कौन थे? तो बाबू वीर कुंवर सिंह थे, ये याद रखिएगा। सैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, यदि आप समतल दर्पण की ओर 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से जा रहे हैं तो आपका प्रतिबिंब आपकी ओर किस वेग से आएगा? मान लीजिए कोई समतल दर्पण यहाँ पर रखा हुआ है और समतल दर्पण की ओर आप 10 मीटर प्रति सेकंड की ओर दौड़ रहे हैं या जा रहे हैं वेग से, तो प्रतिबिंब भी आपको उसके दुगुना से आपको आपकी ओर आते हुए दिखाई देगा। किसके? उसकी दुगुना से, तो ये हो जाएगा 20 मीटर प्रति सेकंड, ये याद रखिएगा। तो अड़तालीस का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी। अब यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन ध्यान से देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहली महिला अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ये आपके सामने बहुत आसान क्वेश्चन है, ये थी एनी बेसेंट।
1917 में अध्यक्षता की थी। और अगर यही पूछता कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भारतीय पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो ये थी सरोजिनी नायडू, जो कि 1925 में अध्यक्षता की थी कांग्रेस का। तो ये याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो पहली अगर पूछे मात्र ये कि अध्यक्ष कौन थी, तो एनी बेसेंट। अगर उसमें भारतीय अगर पूछ दे तो सरोजिनी नायडू, भारत के पहली महिला राज्यपाल भी सरोजिनी नायडू थी। और राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो हुआ था एम ऑक्टेवियन ह्यूम द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर पचास देखिए, समस्थानिक होते हैं किसी एक तत्व के परमाणु जिनका, समस्थानिक किसे कहते हैं ये आपको बताना है। समस्थानिक होते हैं जो किसी एक तत्व के परमाणु जिनका, आपके सामने ऑप्शन है, समस्थानिक होते हैं, ठीक, ये आपको बताना है, आपके सामने क्वेश्चन है, आ, ये पढ़ लीजिए। समस्थानिक, समस्थानिक उसे कहा जाता है जिसकी आपको परमाणु संख्या समान हो लेकिन परमाणु भार क्या हो, भिन्न भिन्न हो, इसकी अलग अलग हो, ठीक। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, बी होगा। परमाणु भार भिन्न भिन्न होगा लेकिन परमाणु संख्या समान हो, समस्थानिक कहा जाता है, ठीक। पचास के आंसर बी हो जाएगा। और समभारिक किसे कहा जाता है, जिसका आपको परमाणु भार समान हो लेकिन परमाणु संख्या भिन्न भिन्न हो, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, बाघों की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे अधिक बाघ है? हमारा राष्ट्रीय पशु बाघ है, ठीक। बाघों की जनगणना के रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे अधिक बाघ मौजूद है, जिसे टाइगर स्टेट भी बोला जाता है, ठीक। ये आपको मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश याद रखिएगा, टाइगर रिजर्व की संख्या भी यहाँ पर ज़्यादा है, सबसे टाइगर स्टेट भी बोला जाता है, इसे यहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइगर मिलते हैं, ठीक। और ये भी ध्यान में रखिएगा, मध्य प्रदेश में वन के दृष्टि से भी ये सबसे ज़्यादा है, वन भी आपको मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो ये इक्यावन के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। प्रोजेक्ट टाइगर जो आया था ये उन्नीस सौ तिहत्तर में आया था। क्वेश्चन नंबर बावन, तारे टिमटिमाते हैं, ये रिपीटेड क्वेश्चन बार बार आते हैं, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ठीक, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ऐसे क्वेश्चन दे सकता है, या तारे टिमटिमाने के कारण क्वेश्चन ऐसे आपको दे सकता है, ठीक। तो कुछ भी दे आपको, ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही तारे टिमटिमाते हैं, अपवर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं, या पानी में डाला हुआ कोई भी चीज़ ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है या मुड़ा हुआ प्रतीत होता है, ये सभी इसके आंसर क्या हो जाएगा, बावन के आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखिए, विनय पत्रिका किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? विनय पत्रिका जो है ये किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है। तो विनय पत्रिका जो प्रसिद्ध पुस्तक है ये तुलसीदास जी का है, किसका? तुलसीदास जी का, ठीक। तो तिरपन के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवन है कि निम्नलिखित में कौन हरियाणा हरिकेन के नाम से प्रसिद्ध हुआ? हरियाणा के हरिकेन के नाम से किसे जाना जाता है ये आपको बताना है, ये क्रिकेटर है, तो इन्हें हरियाणा के हरिकेन के नाम से जाना जाता है, इनका नाम है कौन सा आपको बताना है, तो इनका नाम है कपिल देव। सबसे पहले विश्व कप इन्हीं के आपको कैप्टनी में जीता था इंडिया, कपिल देव याद रखिएगा। चौवन के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है कि विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है ये आपको बताना है। तो उसी दिन मनाया जाता है जिस दिन बिहार दिवस मनाया जाता है, यानी 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है और विश्व जल संरक्षण दिवस भी मनाया जाता है, ठीक। पचपन के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिए, स्कर्वी रोग किस विटामिन के कमी से होता है? जो स्कर्वी रोग है ये किस विटामिन के कमी से कारण होता है ये आपको बताना है।
ये विटामिन सी के कारण से होता है स्कर्वी रोग। और स्कर्वी रोग में आप देखिएगा त्वचा उठा ओठ उठ फटने लगता है। और स्कर्वी रोग आपको विटामिन सी के प्रचुर मात्रा कहाँ मिलता है? तो आंवला में मिलता है सबसे अच्छा प्रचुर मात्रा, ठीक। खट्टे फलों में मिलता है लेकिन आंवला में सबसे ज़्यादा मिलता है। विटामिन के जो है ये आपको जो ब्लड क्लोटिंग है उसमें सहायक होता है। विटामिन के की कमी से रक्त थक्का नहीं बनता है। और जो विटामिन ई है ये जनन क्षमता से है, इसकी जो नपुंसकता आ जाती है अगर इसकी कमी होती है तो। और विटामिन डी तो आप जानते हैं सूरज के प्रकाश से मिलता है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन देखिए, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? जो फाइकोलॉजी है इसमें किसका अध्ययन किया जाता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है, ठीक। तो संतावन के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, निम्नलिखित में किसे वर्गिकी की पिता कहा जाता है? इसमें से बताना है कि किसे वर्गिकी का पिता कहा जाता है, ये आपको बताना है, ठीक। तो वर्गिकी के पिता किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन अंठावन है, तो ये कहा जाता है कोरोलस लीनियस को। कोरोलस लीनियस को वर्गिकी का पिता कहा जाता है। और एरिस्टोटल जो है, अरस्तु जो है, इसे जीव विज्ञान के पिता या आपको बोल सकते हैं जंतु विज्ञान के ही पिता कहा जाता है, ये याद रखिएगा। और थियोफ्रेस्टस का वनस्पति विज्ञान के पिता कहा जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपको उनसठ है, कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? कोशिका का ऊर्जा गृह कौन है? पावर हाउस ऑफ सेल किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है, ये याद रखिएगा, पावर हाउस ऑफ सेल बोला जाता है, ठीक। राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है और जो आत्महत्या की थैली बोला जाता है उसे लाइसोसोम कहते हैं। लाइसोसोम जो होता है वो आत्महत्या की थैली बोला जाता है कोशिका का। क्वेश्चन नंबर साठ है, पेड़ पौधे में जाइलम मुख्यतः जिम्मेदार होते हैं। जाइलम उत्तक और फ्लोएम उत्तक होते हैं जो मुख्यतः जिम्मेदार होते हैं। पेड़ पौधे में जो जाइलम होते हैं ये खाद्य पदार्थों को, मतलब जाइलम जल पदार्थ, माफ कीजिएगा जल से जाइलम हो जाएगा, तो जल वहन करने के लिए ये आपको जिम्मेदार होते हैं। और खाद्य पदार्थों के लिए जिम्मेदार कौन होते हैं पौधे में संवहन के लिए? फ्लोएम होते हैं, ये याद रखिएगा। तो ये साठ के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। जाइलम जो होते हैं ये जल वहन के लिए जिम्मेदार होते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ, और पेड़ हमें क्या देखते हैं? ऑक्सीजन देते हैं, ठीक। पेड़ ऑक्सीजन छोड़ते हैं, सी ओ टू लेते हैं। और ऐसे जैसे हम लोग क्या लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं और सी ओ टू छोड़ते हैं। अगर पेड़ कट गया तो सी ओ टू लेगा कौन, और सी ओ टू नहीं लेगा तो ऑक्सीजन देगा कौन, और ऑक्सीजन की कमी से ही हम लोग क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। इसलिए बोला जाता है कि जीवन में कम जितना हो सके पेड़ लगाइए। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, कि किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में निम्न में से कौन सी श्रृंखला सही है? किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह, प्रवाह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला सही है? पारिस्थितिकी तंत्र में आपको बताना है ऊर्जा के प्रवाह के मामले में कौन सी श्रृंखला इसमें से सही होगा, ये बताइए। आपके सामने ऑप्शन रहा क्वेश्चन, और ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले उत्पादक होता है, उस पर आपको खाना जो उत्पादक वही खाते हैं कौन, उपभोक्ता, और उपभोक्ता जब मर मुर जाते हैं तो उसको अपघट कर देते हैं, अपघटक, ठीक। तो ये आपको सी इसका आंसर हो जाएगा, आराम से सी लगा लीजिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बासठ देखिए, हरित गृह ग्रीन हाउस गैस कहलाने वाली गैस है। बहुत वीवीआई क्वेश्चन है, इसमें से एक हटाकर पूछ सकता है या एक गलत देकर पूछ सकता है। ये आपको बताना है ग्रीन हाउस गैस क्या होता है, मुख्यतः ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार भी होता है। और ग्रीन हाउस गैस में सी एफ सी हुआ, सी ओ टू हुआ, सी एच फोर हुआ और एन ओ टू हुआ, ये सब जो भी होते हैं ये ग्रीन हाउस गैस के लिए जिम्मेवार होते हैं, ठीक। तो बासठ के आंसर क्या हो जाएगा? डी। और ग्लोबल वार्मिंग में सबसे ज़्यादा जो जिम्मेवार है ये सी ओ टू है।
ठीक। और शुष्क बर्फ किसे बोला जाता है? तो ठोस सी ओ टू के ही शुष्क बर्फ बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, निम्नलिखित में कौन सा डाइसेकेराइड है? इसमें से कौन सा है जो कि डाइसेकेराइड है, ये आपको बताना है। डाइसेकेराइड इसमें से कौन सा है? तो इसके सामने आपको ऑप्शन देख लीजिए, तो ये हो जाएगा माल्टोज। माल्टोज जो हो जाएगा ये डाइसेकेराइड हो जाएगा, ठीक। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ, ठीक, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं? जो उच्चतम न्यायालय है ये दिल्ली में स्थित है और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और ये अपने पदों पर पैंसठ वर्ष तक बने रह सकते हैं। चौंसठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? चौंसठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? हो जाएगा आपको सी, बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो राष्ट्रपति तीन प्रकार के आपातकाल की घोषणा करता है। आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल, आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन और आर्टिकल तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपात, ठीक। अभी तक दो राष्ट्रीय आपात की घोषणा किया गया है, ये तीन बार किया गया है आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत, ठीक। पैंसठ के आंसर ए हो जाएगा।
भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपते हैं। जैसे लोकसभा के अध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को सौंपते हैं लोकसभा के, वैसे लोकसभा के जो उपाध्यक्ष है लोकसभा के अध्यक्ष को अपना त्यागपत्र सौंपते हैं। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष चाहिए होता है और राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश का भी नियुक्ति करते हैं सुप्रीम कोर्ट के। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो राज्य मंत्री परिषद जो होता है ये विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। किसके प्रति? विधानसभा के प्रति। जैसे आप देखिएगा लोकसभा के प्रति आपको जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है ये मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होता है। सिक्सटी एट देखिए, भारत के महान्यायवादी को कौन हटा सकता है? नियुक्ति भी राष्ट्रपति करते हैं और हटा भी राष्ट्रपति ही सकते हैं। महान्यायवादी सरकार का सबसे बड़ा कानूनी अधिकारी होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखिए, राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक बुलाता है। राज्यसभा और लोकसभा में अगर गतिरोध होता है तो संयुक्त बैठक बुलाया जाता है। कौन बुलाता है ये आपको बताना है। तो देखिए बैठक तो बुलाया जाता है राष्ट्रपति द्वारा, लेकिन अध्यक्षता किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा, तो बुलाते हैं राष्ट्रपति, ये याद रखिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन
नंबर सत्तर के भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी कौन है ये आपको बताना है, ठीक। तो भारत सरकार के विधि अधिकारी या कानूनी अधिकारी भी बोल सकते हैं प्रथम, ये हो जाते हैं भारत के महान्यायवादी, ठीक, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, और इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ठीक। तो इसके आंसर सत्तर के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिए, कोई व्यक्ति संस कोई व्यक्ति संसद के किसी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? संसद के सदस्य नहीं है फिर भी केंद्र में ये कितनी अवधि तक मंत्री रह सकते हैं? तो ये याद रखिएगा, ये छः छः महीना तक। अगर छः महीना के अंदर ये नहीं किसी ये सदन के सदस्यता लेते हैं तो इनको मंत्री मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा, ठीक। तो ये याद रखिएगा बी। और ये संसद में ही नहीं, ये विधानसभा में भी लागू होता है, इसकी राज्य में भी लागू होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो इकहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका बी। और दो अधिवेशनों के बीच भी छः महीने का समय होता है, संसद के दो अधिवेशन के बीच में भी छः महीने का समय दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, कंप्यूटर का मुख्य सिस्टम बोर्ड कहलाता है। जो कंप्यूटर का मुख्य सिस्टम सिस्टम बोर्ड है ये क्या कहलाता है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, तो कंप्यूटर का मुख्य जो सिस्टम बोर्ड है ये क्या कहलाता है, यह बताइए। ये कहलाता है मदरबोर्ड, मदरबोर्ड के नाम से जाना जाता है। बहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? जो भारत के गवर्नर जनरल हैं उन्हें अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई किस आपको अध्यादेश द्वारा। अभी देखिएगा आर्टिकल 123 के तहत जैसे राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं, वैसे ही आप देखिएगा तो उस समय जो गवर्नर जारी करते थे उनको शक्ति दिया गया था भारतीय परिषद अधिनियम 1861 में अध्यादेश जारी करने का। ठीक, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? और इन्होंने ही महात्मा गांधी को भारत में आमंत्रित किया था, बुलाया था, जो कि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी आए थे। तो महात्मा गांधी के जो राजनीतिक गुरु हैं, जो महात्मा गांधी बोलते हैं कि हम इनको राजनीतिक गुरु मानते हैं, ये आपको थे गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक, चौहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखिए, भारत में कागजी नोट मुद्रा को जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो भारत में जो कागजी मुद्रा जो जारी किया जाता है, मैं इसकी कागज वाला पैसा जैसे दस रुपया, पचास रुपया, सौ रुपया, पाँच सौ रुपया, दो हज़ार रुपया, ये जो भी जारी किया जाता है, ये ये आपको माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है किसके द्वारा, तो रिजर्व बैंक, जो आरबीआई है उसके द्वारा जारी किया जाता है। ठीक, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत का राष्ट्रीय बैंक है। पचहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। पचहत्तर के आंसर सी हो जाएगा। टोटल पचहत्तर क्वेश्चन मैंने कराया, कितने क्वेश्चन आपने ये सही किया ये जरूर बताइएगा।